वेलकूम टू आल फ्रेंड्स मैं हूं सरत आप देखरें वापी का फेबरेट इटूब चनेल स्मार्ट सरते फ्रेंड्स आज है 18 अप्रेल आज हम लोग डिसकेशन करने वाले है येस ब्यांक के बारे में काफी आपका मेसेजिस आता है सर येस ब्यांक बारे में एक वीडियो वान का जो एस्टरडे का मैंने वीडियो बना कर पोस्ट किया था उसका भी कुछ अपडेट दूंगा सांदार तेजी बरा है एक बड़ी ब्रेकाउट देने के लिए तयार हो रहा है एंजल वीडियो में करेंगे दोनों सेयर का चर्चा चलिए करते स्टार्ट उससे पहले नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आपको वीडियो पसंदाते सेयर करते रहे आपका फ्रेंड सरकल में और टेलिग्राम चैनल में जूड़े ने तो जलते से जाकर जूड़ जाए फ्रेंड्स आप बोलेंगे टेलिग्राम चैनल में क्या मिल रहा है फ्रेंड् यदर निप्टी, बैंक निपटी, स्टॉक अप्टन जीरो टू के और दे बैसिस में, फाइनांस निप्टी का भी जीरो को की आज ही का दिन में सांदार, हमलोग फाइनांस निप्टी में काम करके आये, तो आप लोगों को मैं इसलिये र्यक् oppose कर रहे हूँ, हमारा टेलीग्राम चैनल का वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा जाकर आप इसमें एंट्री ले सकते हो अगर आप चाहते हो हमारा प्रीमियम सपोर्ट ग्रूप में जुडने के लिए फ्रेंड्स पर डे बेसिस में आप सांधर रिटर्न्स ले सको इंट कर रहे तों पर डे बेसिस में स्टॉप प्रॉपर स्टॉप लॉप टार्गेट औरिक्स ट्रेडर के लिए सेफ ट्रेडर के लिए कैसे एंट्री कैसे एक जिस्ट करते हम लोग ये सब हमारा प्रीमियम सपोर्ट ग्रूप में जेते उसके लिए आपको क्या करना है ना हमारे साथ चलिए सबसे पहले में आप लोग अपडेट देता हूं एंजल ओवान के उपर जो कि एस्टरडे का विद्दिन में आप लोग मालूम होका 1296 का उपर क्लोजिंग था और आज बोपनी के साथ या बहुत संदर उसके साथ साथ हाई भी देखोगे तो आप चोग जो कि 1358 का हाई भी दर्च किया है कमपनी और फाइनली जो कि 1296 का उपर क्लोजिंग दिया 20 पॉइंट गेंड के साथ और साथ आप बोल सकते हो ब्रेक आउट दे दिया अगर ब्रेक आउट दिया तो ये सिधा 1500 रुपे का पांज जाकर रुकेगा ये तो बहुत इस खुब जल देखा देगा आपको 1500 रुपे का टार्गेट उसके लिए क्या करना है ना हमारा जो कि क्लोजिंग एस्टोडे का क्लोजिंग 1350 का उपर अ फ्रेंड आप देख सकते हो एंजल वान में एक सांदर सटम में बहुत बढ़या पैसा जो की 5-10% का रिटर्स भी बना कर आप लोग को दे सकता है एंजल वान और एंजल वान को आपका राडर पे रखिए अगर आपको पसंद आता ये सेयर में आप एंट्री लेकर बहुत स अंदर पैसा कमा सकते हो चलिए आज आते मुद्दे के उपर जो कि हमारा फेब्रेट सेयर एस ब्यांग के उपर में तो फ्रेंड्स आज एस ब्यांग में 9.9% का तेजी क्यूं सबका मन में एक क्वेस्टिन 16.75 का उपर क्लोजिंग 1.40 पैसा का उपर क्लोजिंग दिया जो कॉंटिन्यूस तो ये थोड़ा थोड़ा हुए तो गीरता रहता था लिकिन आज इतना क्यों तेजी हो रहा है उसका भी करेंगे खुला साथ देखिए फ्रेंड्स पांच दिन का चार्ट पैटर्न बहुत सांदर आपसाइट की तरो भाग रहा है वान मौन का आपको देख उचने का तयारी कर रहा है तो ये रहा है तो मैं बोलूँगा बहुत ससता सब्सक्राइब जो कि संदर संदर ब्यांक मिल रहे प्राइबिट सेक्टर का तो आप ट्यू फर्स्ट टाम एंट्री मेंस फ्रेश एंट्री के लिए एस बैंक कुन रहे हो अगर आपका पास है मैं बोलूँगा डेफिनेटली होल करना है अगर आपका पास नहीं है तो आप हडिएपसी बैंक कोटक महेंद्रा बैंक इस भी आई में भी एंट्री लेकर आप बहुत बड़ी पैसा कमा सकते हो ओके अल्रेडी जो इन्वेस्टेड है वो लोकों में बोलूँगा आप सुने रहा मोग का मत छोड़िये जोकी सत्रा रूपया पचास पैसा का उपर अगर अगया तो फीर यह बहार रहेगा 20 रूपय सुना रहे हो आप लोग का मन में यहीं चिंता रहेगा तो यह करते हो उसका खोला साथ सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग को बता दूंगा यह गूर्ड निव जोकी एस बैंक के उपर से जोकी मार्केट क्या 50 लाक्स सरी 50 थाउजन क्रोर्स का हो चुका है एस बैंक का आप अभर ब्राड जोन में है क्योंकि यह 54 मतलों बहुत ही महेंगा सेयर हो गया है जो कि यह स्टॉक का जो पी बोल रहा है आरोई आरोसी देखकर तो आप बोलोगे यह तो कुछ भी नहीं है और फेस बालू टू रुपीस की है जैसे कि मैंने बोला आप लोको पी स्टॉक का ज बेरा आईडी ब्याई 17 एस ब्यांग 54 देखो कितना मेशिब यह पी में बहुत हाइली ओभर ब्रॉट में है थोड़ा गिरेगा तो कि इधर आपको मौका मिल सकता है जो कि फ्रेस एंट्री बाले को अभी एंट्री नहीं लेना है फ्रेस तेजी का पीछे की रीजन आप लो पास कितना थर्टी सेवन थर्टी एट परसेंट आप बोल कर चल सकतो यह डियाई को अमने लोग ओपन करेंगे और देखेंगे इस ब्यांग में क्या हुआ है तो फ्रेंड नौजर डाली है मैं आप लोग को एक है करके बता दूं डिसेंबर क्वाटर एंड मार्च क्वाट इसमें स्टेक सेल कर सकता है कितना ना देखेंगे इस मार्केट में पॉब्लीष हुआ पॉब्लीष होने का बाद देजी क्यों तेजी आया ना स्टेट बैंक अब इंडिया कोई उसका सेयर बेचा नहीं है जिस दिन लोग खुला था जो शेयर होल्डिंग पैटर्न का आज का दिन में तो आया है बट जो इनका जो लोकिंग पिरियड था लोकिंग के बाद जैसे 12 परसेंट का आसपास का गीरा बट आया था एक ही दिन में एस बैंग में तो उसी टाइम मालूम पढ़ रहा था जो कुछ भी अच्छ और विशरा ये सटॉड को से परें ग्रसालीलिटी जिडने लिए रिजन के मार्केट में आगे भूचाल और आप लोग के सामने देखोगे जिब मार्केट ने मार्केट मिन्स एस ब्यांग में आज आ गया है सांदर तेजी 9% का तेजी था ओके यही एक छोटी रिजन था आप लोग को मैंने अपडेट दिया तो फ्रेंड्स आप लोग जैसे मैंने बोला 17 रूपिया पचास पैसा का उपर अगर यह स्टेबल होता है फिर हम लोग देखेंगे 24 रूपिस तब तो कि यह से बड़ा रहेगा यह सा दो तिन पॉइंड उपर नीचे उपर नीचे होते रहेगा और क्यूफोर का रेजल्ट जैसे आएगा रेजल्ट का उपर मार्केट का नजर रहेगा एस बैंक का उपर फीद तेजी की मंदी का नेस्ट शुरुवात करेंगे हम और आप बोलेगे किल के लिए सब क्या होगा कल भी इसमें तोड़ा तेजी बन कर रहे सकता है क्यूंकि जब लोहा गरम होता है तूरंद एक सेकेंड में थंड़ा नहीं होता है थोड़ा थोड़ा होने के टाइम लगेगा, कल भी थोड़ा वो तेजी आएगा, अगर आप इंट्राडे करते हो, तो इसमें मत किजिए, बहुत सरा स्टॉक पड़ रहे हैं, इंट्राडे करने के लिए, अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हो एक दो दिन के लिए, तो आप पोड़ ग्रूप में जुड़ना चाहते हो, फिर हमारे एंजेल वान ने तो अब स्टॉक्स का हमारा लिंक थ्रू जो आकाउंड उपन करके, आप हमारा साथ में लाइप टेम मेंबर्शिप ले सकते मिलते हैं, ने विड़ों हैं, तब तक के लिए जय हिन, जय भागत!